हेलो दोस्तों, कैसे उम्मीद करते हैं अच्छे होंगे। मैं नबील अहमद, जो लोग भी हमारे चैनल पे हैं फाइव थाउजेंड से ऊपर हो गया है, सभी लोगों का शुक्रिया। और मैं तो बना ही नहीं पा रहा हूँ, वीडियो ही नहीं बना पा रहा हूँ, ठीक है। कभी कभी सोचता हूँ कहीं घूमने वूमने या इस तरह से वीकेंड पे गया तो बना दूँ, वो भी नहीं बना पा रहा हूँ, क्योंकि जॉब में आप दिन भर ये जो दिमाग है ना वो टायर्ड हो जाता है, वो फिर कहाँ से टाइम मिलता है। आज जब बैठे हुए थे शाम में, आज फ्राइडे था, तो मैं सोचा चलें बहुत दिन हो गया, मगर आप लोग जुड़े रहें इसी तरीके से, कभी टाइम टू टाइम वीडियो कुछ ना कुछ, और मैं खुद भी सीखता हूँ, ठीक है, मैं कोई सिखाने के लिए नहीं, खुद सीखने के लिए ही हूँ। और आप लोग भी कमेंट देते हैं, मैं पढ़ता हूँ, देखता हूँ, कुछ नॉलेज की भी चीज़ शेयर करते रहें, उससे मुझे भी इम्प्रूव होता है हमारे नॉलेज में। कुछ ऐसी चीज़ ज़रूरी नहीं कि हर चीज़ हम जानते ही हैं। एनीवे, तो टाइम नहीं मिलने की वजह से वीडियो नहीं डाल पा रहा हूँ, ओके, मगर मैं आप लोग जो कमेंट डालते हैं मैं ज़रूर पढ़ता हूँ। तो चलें, शुक्रिया। इसी तरीके से टेन थाउजेंड होना चाहिए। जो लोग नए हैं चैनल को सब्सक्राइब करें। जस्ट आप लोगों को स्टार्ट करता हूँ। कंस्ट्रक्शन फील्ड में आज आप सेफ्टी प्रोफेशनल हैं, बहुत से जैसी जब से ये निबोस ऑनलाइन हो गया है ना, बहुत से न्यू इवन दूसरे प्रोफेशन में वही बोल, कोई किसी ने बोल दिया कि भाई आप इस फील्ड में चले जाइए, इसमें फील्ड में अच्छा पैसा है, तो प्लीज़ आप ऐसा ना करें। अगर आप आएँ इस फील्ड में, मगर पहले इस फील्ड के बारे में पूरा जान जाएं कि मेरा एक ये पहला रिकमेंडेशन है मेरे भाई। और बुक अगर आपको निबोस ने दिया है तो उसको ज़रूर स्टडी करें, ये नहीं कि बस वो पास हो जाएंगे तो हो जाएंगे, अरे होने के लिए तो हो ही जाएंगे। तो जरूर शुरू करता हूँ।
तो अभी मैं उसको
जैसे कि अगर आप कंस्ट्रक्शन साइट पे तो loading unloading का काम चलता है। हैंडलिंग की तो बात आप लोग जानते ही हैं, मैनुअल हैंडलिंग के बारे में अभी मैं बात नहीं, बल्कि कोई मैकेनिकल हैंडलिंग के बारे में बात कर रहा हूँ। और loading unloading, जैसे कि आपके साइट पे कोई ट्रेलर से कोई सामान आता है, कोई भी सामान हो सकता है, और आपको बोला जाता है कि एज ए सेफ्टी प्रोफेशनल है, you are the in charge for there, है ना, you have to make sure all the safety measure and safely unloading unloading, okay. तो आप ये चीज़ एज ए सेफ्टी आप चेक करेंगे, वहाँ पे देखेंगे, और डिस्कस भी, आप प्री प्लान भी होनी चाहिए। अगर अनप्लान्ड एक्टिविटीज़ है तो that is so difficult and risky we can call, हम कह सकते हैं बहुत ज़्यादा रिस्की। इसलिए प्लानिंग बहुत ज़रूरी है, कोऑर्डिनेशन बहुत ज़रूरी है, और सेफ सिस्टम ऑफ वर्क वहाँ पे बहुत ही ज़रूरी है। आपका रिस्क असेसमेंट हो गया, वर्क परमिट सिस्टम हो गया, या जॉब सेफ्टी एनालिसिस व्हाटएवर जो आपके साइट पे है, या आप रिस्क मिटिगेशन कोई प्लान है तो उसके हिसाब से आप साइट पे भी ऑन जॉब आप रिस्क असेसमेंट कर रहे हैं, है ना। बंदे को आप एज ए ओरिएंट मतलब रिफ्रेश ओरिएंटेशन, कितने बंदे उसमें इन्वॉल्व हैं, ट्रेलर जहाँ से आ रहा है, ये सब कंसीडर करने की ज़रूरत, ये सब मेक श्योर करने के बाद फिर अनदर सेफ्टी मेजर है जब एग्जीक्यूट करते हैं एक्टिविटीज़। तो, तो जब ट्रेलर आ रहा है उसका access and egress should be free होनी चाहिए, कोई ऑब्स्ट्रक्शन नहीं होनी चाहिए। जिस एरिया में अगर one time two and three trailer आता है, खासकर जो लॉजिस्टिक में काम करते हैं, जो वेयर हाउस में काम करते हैं, हैं, तो उस तरह का खास कर ध्यान दें। बाहर से जो आ रहा है ट्रेलर, वो ट्रेलर फाइव ट्रेलर आ गया, कहाँ पे पार्क किया जाएगा, क्या एक लाइन से पूरा ब्लॉक कर दिया जाएगा? तो वो पार्किंग एरिया में वन बाय वन उनको अपने जहाँ पे लोडिंग करना है वहाँ पे आप एरिया फ्री रखें। हो सकता है आपके साइड पे कंस्ट्रक्शन अब बहुत ही कंजस्टेड एरिया है, तो वहाँ पे देखें, वहाँ पे और भी आपको ज़्यादा केयर करने की हिसाब से आप प्लान करें कि किस तरह से ट्रांसपोर्ट होगा आपका मटेरियल्स।
और उसी हिसाब
उसी तरीके से अगर आप जब पार्क हो जाता है तो उसका अप्रोप्रिएट स्पेस होनी चाहिए जहाँ पे ट्रेलर पार्क होगा। जैसा आप देख रहे हैं कि loading unloading का काम चल रहा है और उस एरिया में बैरिकेशन होनी चाहिए। बैरिकेशन इट मीन्स कोई भी बैरिकेशन, आप एक बंदा असाइन कर दीजिए, कोई भी अनऑथराइज पर्सन को एंट्री नहीं होनी चाहिए। जहाँ पे ट्रेलर पार्क होता है स्टॉपर होनी चाहिए फ्रंट व्हील पे या ड्राइवर, उसका भी आप पेपर डॉक्यूमेंट्स जो आपका सिक्योरिटी भी ले सकता है, जो कोई असाइन बंदा है तो वो भी ले सकता है, ठीक है। तो आप भी चेक कर सकते हैं कुछ लीगल और लॉजिस्टिक रिलेटेड कोई अगर डॉक्यूमेंट्स है आपके कंपनी में वो भी चेक करें, उनका सर्टिफिकेशन चेक करें, ठीक है। और उनकी पीपीज़ भी चेक करें, क्योंकि मोस्टली जब ड्राइवर लोग हैं वो पीपीज़ नहीं पहनते, उनको बोले इनसाइड रहें, ठीक है। अब उस जगह पे जो लिमिटेड बंदे हैं वो टूल बॉक्स स्टॉक हो गया या रिफ्रेश आप जो भी आप देते हैं उनको, रिस्क असेसमेंट वो डिस्कस कर लें उनसे कि भाई क्या क्या हैजर्ड है। जैसे हैजर्ड्स की बात करें तो यहाँ पे कॉलिजन हो सकता है, हीट हो सकता है, अगर आप ए, मतलब लैक ऑफ अवेयरनेस हो सकता है, लैक ऑफ ट्रेनिंग हो सकता है, अगर इनअप्रोप्रिएट स्पेस हो सकता है, ठीक है, ऑब्स्ट्रक्शन हो सकता है, सराउंडिंग स्ट्रक्चर हो सकता है, लिमिटेड स्ट्रक्चर हो सकता है, ठीक है। इस तरह से आप बहुत सी चीज़ हो सकते हैं। अगर ऑपरेटर जिस चीज़ से आप उतार रहे हैं, मान लिया फोर्क लिफ्ट से उतार रहे हैं, मैं क्रेन की बात नहीं कर रहा हूँ, फोर्क लिफ्ट से आप अनलोडिंग कर रहे हैं जैसा आप देख रहे हैं, तो फोर्क लिफ्ट में ए, क्या है कि वो ऑपरेटर सर्टिफाइड है कि नहीं है, ट्रेंड है कि नहीं है, ठीक है, इक्विपमेंट आपका मैकेनिकल फिट है कि नहीं, सर्टिफाइड मैकेनिक उसको सर्टिफिकेशन मतलब मेंटेनेंस जो लॉग है वो कंप्लीट है कि नहीं है, ठीक है, वो ऑपरेटर कितना एक्सपीरियंस है क्या, वो सारा चेक कर लें। फ्लैगमैन से मैं बैंक्समैन कह सकते हैं, वो ट्रेंड है कि नहीं, बैंक्समैन बैंक्समैन ऐसा ही बना दिया किसी भी वर्कर को लेके नहीं, बैंक्समैन का भी ट्रेनिंग होनी चाहिए, उसको पता होना चाहिए कि कितना डिस्टेंस रहना है किस इक्विपमेंट से और कब हम क्लोज भी आप सराउंडिंग मूव करेगा, ऐसा तो नहीं है कि ऐसे उतारेगा ऐसे रख देगा, तो सराउंडिंग मूव कर कितने लोग बैक साइड खड़े हो जाते हैं पता नहीं चलता है, तो ये चीज़ का ध्यान दें।
होंगे।
ब्रेक क्लच सब सही है कि नहीं, उसका मास्ट सही नहीं, पूरा इंस्पेक्शन होनी चाहिए क्लियर आपका इक्विपमेंट का, डेली इंस्पेक्शन भी और पीरियोडिकली सब चेक कर लें, मेक श्योर कर लें, परमिट वर्मिट सब चेक कर लें, रिस्क असेसमेंट सब बता दें, उनको ट्रेनिंग दे दें वर्कर्स को, फिर ही करें। उसके बाद अगर हम हैजर्ड्स की बात करते हैं तो अगर आप कह सकते हैं इन मतलब सिलेक्शन ऑफ जो टैकल्स है, जो लिफ्टिंग टैकल्स है, आप अगर यूज़ कर रहे हैं तो वो भी आपका ख़तरा हो सकता है।
और अगर आपका सर्टिफाइड नहीं है ड्राइवर तो वो भी है, ट्रेन नहीं है तो इस तरह का आपका vehiclesafety भी हो गया, इधर आपका equipmentsafety भी हो गया। और हाउस कीपिंग उस एरिया में है, अगर इम्प्रॉपर आपका हाउस कीपिंग नहीं है, इम्प्रॉपर है तो फिर जाहिर सी बात है वो भी आपका स्टक कर सकता है, ठीक है। मटेरियल आप पे किस तरह का आप अनलोड करने जा रहे हैं, उसका लोड कैपेसिटी क्या है, अगर आप मेक श्योर नहीं करते हैं फिर वो मटेरियल्स अगर by the way some time ऐसा होता है आप नहीं बोल सकते हैं कि सारे सेफ्टी को कवर कर लें। मान लिया कि अगर ड्रम्स हैं तो ड्रम जब आप उतारते हैं उस टाइम में जो सिग्नल मैन होगा वो बहुत ही क्वालिफाइड होनी चाहिए, उसको सिग्नल का पता होनी चाहिए किस सिग्नल कैसा देना है। अब क्योंकि वो ब्लाइंड स्पॉट हो जाता है और ब्लाइंड स्पॉट में बहुत ही डिफ़िकल्टी है और ये बुल्की भी कह सकते हैं, ओवर साइज है, तो आप जो उसका फोर्क है वो प्रॉपर आपका प्लेस्ड होनी चाहिए और एक बंदा उसको सिग्नल दे के फिर धीरे धीरे उसको लोअर मतलब सिक्स इंच एबव करके आप कंफर्म कर लें कहाँ से लिफ्ट करना है, कहाँ पे रखना है। और जो ड्रम रखाएगा वो भी आपका जो मटेरियल्स रखाएगा वो उसमें क्या सेफ्टी चाहिए, ये सारा चीज़ देखने के बाद ही आप लैंड का कंपैक्शन देख लें कि लोड जो मटेरियल रखने वो है कि नहीं है, वो मटेरियल ख़राब हो सकता है कि नहीं है। साइनेजेस वहाँ पे अगर सेफ्टी है तो आप देखें कि साइनेजेस है कि नहीं है, ठीक है। फिर वन बाई वन सारा चीज़ आप जब लोड कर लेते हैं तो फिर ट्रेलर इस तरह का आपके साइट पे हो सकता है। ये बेसिक जस्ट मेरे माइंड में आया तो मैंने शेयर कर दिया। और भी बहुत सी चीज़ है, कंट्रोलिंग बहुत से मेजर है। और फिर चलें नेक्स्ट वीडियो में हम बात करेंगे, बस टच में रहें। Okay, thank you, take care.